हेलो एवरीवन, कैसे हैं? मैं बहुत अच्छी हूँ, आप सभी का स्वागत करती हूँ Babita Neeraj Vlog में। कहिए कैसे हैं आप सभी लोग? तो गाइस अभी यहाँ पे देख रहे होंगे मेरा किचन फैला पड़ा हुआ है और मैंने ना खाना बनाया था। तो खाना बनाने के बाद फिर मैंने ये सामान रखने लग गए थे हम लोग, क्योंकि सामान पैक करना था तो सोचे चलो सामान पैक कर लेते हैं। और उसके बाद बाकी का आप लोग देखो सारा फैला पड़ा हुआ है, कुछ हमने पैक कर लिया है, कुछ अभी करना बाकी है। तो ऐसा है ना कि जो क्रॉकरी वगैरह का सामान होगा तो उसको हम साथ में ले जाएंगे, क्योंकि टूटने वगैरह का डर रहता है इसलिए। तो यहाँ पर कुछ कपड़े भी थे जो वो रख लिए थे, और जो मतलब कि अभी हमें नहीं चाहिए तो शायद इसलिए हमने रख लिया। और उसके बाद वहाँ पे जाएंगे तो तब उनको रख दूँगी मैं अच्छे से। तो जिनकी अभी ज़रूरत नहीं है वो वो चीज़ हमने रख ली है। अभी जो चीज़ हमें यूज में लेनी है उसको नहीं रखा है, क्योंकि अभी जैसे खाना बनाना किचन का नहीं रखा है, डेली यूज के कपड़े वो भी नहीं रखे, मतलब बहुत सारा सामान नहीं, नहीं रखा है। और जो वैसा सामान था वो सब पैक हो गया है। और ये देखिए सारा मतलब फैला पड़ा हुआ है इस तरीके से। और एक बेड और लिया है, वो अभी वहीं से वहीं चला जाएगा, नया बेड लिया था। और अभी एसी वगैरह तो हम बाद में लेके जाएंगे, क्योंकि बिल्कुल ही बाद में लेके जाएंगे, क्योंकि अभी ठंडी है तो इतनी ज़रूरत तो है नहीं अभी, है कि नहीं, तो फिर बाद में ले जाएंगे। और ये देखिए इसमें ना मेरी सब साड़ी साड़ी रखी है, बहुत सारी साड़ी <laughs> साड़ी रखी है मतलब इनमें। और साड़ी देखो वैसे पहनते तो नहीं है, फिर भी ना शौक होता है लेडीज़ों को, कितना भी हो फिर भी कम लगता है, है कि नहीं। तो ये देखिए, और बाहर का व्यू दिखाती हूँ मैं इस तरीके से। और अभी शाम का टाइम है, ये दूसरे दिन का है। तो ये व्लॉग ना मतलब कई दिन का है फ्रेंड, एक दिन का नहीं है। तो अभी यहाँ पे हम देखते हैं। आज काफ़ी ज़्यादा मतलब सामान रख दिया है। यहाँ से जो अलमारी थी अलमीरा वो भी हट गई है, देखिए ये खाली हो गया, पहले आप अलमारी रहती थी। और ये जो सामान था ना सब चला गया है, जो हमने पैक करके रखा था साथ। ये वाला रूम भी देखिए, सोफा वगैरह जो भी था सब चले गए, टेबल रह गई है। अभी यहाँ पे थोड़ा बहुत थोड़ा थोड़ा सामान रह गया है, तो एक साथ में तो नहीं जा पाएगा और वो धीरे धीरे करके जाएगा। हम्म, और देखते फोल्डिंग के लिए बोलते हैं वो तो लेके भी चले गए, हमने फोल्डिंग के लिए बोला था, फोल्डिंग भी नहीं लेके गए। अभी और बाकी का बाद में जाएगा, कल जाएगा अभी, क्योंकि अभी जो हमने हाँ बेड वगैरह लिया वो भी जाएगा।
तो कल के लिए अभी ये मैं पेंटिंग लेके जाऊँगी अपनी। और अभी और है मतलब क्रॉकरी का सामान था रखा है क्योंकि वो गाड़ी में लेके जाएँगे क्योंकि टूटने का डर रहता है वैसे। तो ये देखिए बैक कैमरे से दिखाते थोड़ा बहुत। तो ये देखिए फ्रेंड सामान जाने लगा है और इसमें ना मतलब ये बैग ना मतलब ख़राब हो रहा था, सोचा कि चलो यहाँ से ले चलते हैं, उसके बाद इसको हम पहुँचा देंगे। और यहाँ पे अलमारी थी बराबर में, आप लोग देख सकते हो कितना ज़्यादा कबाड़ा है, क्योंकि बच्चे ना पैसे तो ना खुले खुले पैसे जो होते हैं ना, बच्चे बहुत सारा बढ़ा दिए थे। और ये ना कि बच्चे दुकान पर तो नहीं जाते थे, बस शौक़ लगता था उनको, तो इसी तरीके से। और सामान अभी गाड़ी में भर भी रहा है, और क्योंकि अब ये सामान जाएगा तो वॉशिंग मशीन मतलब बहुत ऐसा लग रहा था थोड़ा सा सामान है, थोड़ा सा सामान है। जब हमने सामान रखना स्टार्ट किया, पता है कितना, चार पांच बार में हमारा सामान गया। मतलब ना ऐसे लग रहा था कि बिल्कुल थोड़ा सा ये कुछ ज़्यादा तो है नहीं, एक बेड है, एक अलमीरा है, सोफ़ा, मतलब ऐसे लग रहा था कि थोड़ा सामान चला जाएगा तो एक बार में, पर पाँच छः बार में सामान गया। और ये देखिए, और अभी हम लोग वहाँ के लिए चल दिए हैं क्योंकि मैं वहाँ चल रही हूँ। उधर जैसे कि कपड़े थे ना, जैसे मैंने बोला था बस डेली यूज़ के रखे थे, बाकी जो नए नए कपड़े थे ना और जिनकी अभी नहीं ज़रूरत थी तो वो मैं वहाँ पे जाके सेट करके आ जाऊँगी। तो कपड़े का जो काम सिद्ध जाएगा ना, तो मेरा ना आधे से ज़्यादा काम कम हो जाएगा, क्योंकि अभी शिफ्टिंग चल रहा है, दो दिन बाद फिर गृह प्रवेश है, तो इसलिए सोचा कि चलो ये जो भी काम है मोटा मोटा वो निपटा देते हैं। तो ये देखिए अभी हम रास्ते में हैं और अभी ना आपको थोड़ा सा ना कंटिन्यू ब्लॉग देखने के लिए मिलेगा। तो आज मैं वीडियो डालने वाली थी बट थोड़ा सा मूड डिस्टर्ब था तो नहीं डाली, तो ये वीडियो मेरा कल जाएगा। तो दे, ये देखिए फ्रेंड, अभी हम लोग आ गए और अभी यहाँ पे ना मैं सामान लगा रही थी, दीदी और मैं दोनों थे, और दीदी ने ना मतलब बहुत हेल्प कराया, बहुत ही ज़्यादा। मतलब सारा सामान सा मेरी दीदी ने सितवा दिया था, किचन वगैरह का सारा दीदी करी थी। और मतलब जब मैं कपड़े रख रही थी तो दीदी मतलब दे रही थी और मैं रख रही थी, तो हम दोनों ने मिल के कर लिया था, क्योंकि अकेले ना करना थोड़ा सा वो हो जाता है कि इतना सारा सामान रखना। वैसे तो देखो ये है कि काम तो खुद भी कर लेते, पर इतना सारा सामान नहीं कर रख सकती मैं बिल्कुल भी। तो देखिए, और फिर भी ना अभी तक तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं चल रही है, क्योंकि ठंड में ना लेट लेट तक काम किया और ठंड तो बैठ जाती, क्योंकि उस समय ना इतनी ठंड थी बहुत ज़्यादा। और जिस दिन गृह प्रवेश था उस दिन तो मतलब धूप निकली थी, तो मैं सोच रही थी जो भी मैं सामान रख रही हूँ ना वो साफ़ कर कर के रखूँगी, जिससे कि मुझे बाद में ये ना लगे कि ये अभी गंदा है, इसको साफ़ करना, ये करना, वो करना। तो वो चीज़ मैंने बिल्कुल भी नहीं रखी, जिसको रखा वो सही सही से रखा।
तो इसके बाद ये देखिए, दीदी ने ना सारा किचन का जो भी बर्तन था सब दीदी लगाई थी और मतलब ना बहुत सारा सामान दीदी ने शायद दिया था और उसके बाद फिर सुमित आ गए थे मतलब मेरे देवर आ गए थे तो उन्होंने भी मतलब बहुत ज़्यादा वहाँ से सामान लेके आए, यहाँ से लेके आए और हम लोग ना बात बहुत करते हैं, काम करते करते तो अभी मेरी और दीदी के बात चल रही है, ये देखिए अभी गद्दे वगैरह आ गए हैं। तो जैसे मैं बोली ना, ये वीडियो कई दिन का है मिला जुला के तो ये शिफ्टिंग का ही ब्लॉग मिलेगा आपको। शिफ्टिंग करने में ना बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो जाती है। तो अभी मैं आपको नया घर दिखाऊंगी। तो ये जो चीज़ देख रहे हो बराबर में, ये नहीं थी पहले जो मैंने आपको होम टूर कराई थी। ये देखिए इस तरीके से ये मैं बुद्धा जी लेके आई थी और ये ना काफ़ी अच्छे हैं और मुझे ना बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगे थे। इस तरीके से मैं थोड़ा थोड़ा आपको दिखाती भी जा रही हूँ, ये यहाँ से ऊपर से बालकनी से देखिए। और यहाँ का ना मतलब ऐसे लगता है, ऐसे नहीं लगता जैसे कि हम शहर में रह रहे हैं, बहुत ना गाँव वाली फीलिंग आती है, बहुत अच्छा लगता है खुले में। और कहीं भी जाओ, कहीं भी घूमो, बच्चे इनका तो कोई टेंशन है ही नहीं कि बच्चे इधर ना चले जाओ उधर ना चले जाएँ, तो ऐसा कुछ नहीं है। तो बच्चे अपना आराम से, तो ये चीज़ मैं खुद अपनी पसंद से बनवाई हूँ क्योंकि मुझे ना ये चीज़ यहीं पे करना था। और ये देखिए पूरा फैमिली इधर देखिए इस तरीके से अभी दीदी सामान रख ही रही हैं। और देखिए मेरा नया बेड, वो अब पन्नी भी नहीं हटी है उसकी। मुझे ना इस तरीके का बेड लेना था, मैं काफ़ी दिन से सोच रही थी, पर यही था कि बहुत सारी चीज़ें तो मैं इसलिए भी नहीं करती थी, नहीं जब अपना घर होगा तब करूँगी, अपना घर होगा तब करूँगी, तो फाइनली वो दिन आ गया। और मैं ना बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि देखिए ना रेंट पे तो हम कैसे भी रह लें, और फिर महंगा भी था थोड़ा सा, हमारा दस हज़ार रुपये किराया जाता था वहाँ पे। तो इसलिए अब अपना ही अपना टेंशन फिर कैसे भी रहो, कुछ भी करो, जो मर्जी खाओ पियो, है कि नहीं। तो ऐसे होता है, बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं। फिर भी हमने आठ आठ साल तो फिर भी हम रहे। तो चलिए अभी ये मैं आपको दिखाऊंगी कि जिस दिन हम गृह प्रवेश था सुबह, या उस दिन का है, मैं सुबह सुबह उठ गई थी कितने बजे, पाँच बजे मैं उठ गई थी। दीदी बोले नहीं उठेगी, मैंने कि नहीं मैं उठ जाऊंगी, मेरा ये तो है कि जो मैं जो ठान लेती हूँ ना वही करती हूँ। तो मैं पाँच बजे उठ के, तो अभी हम लोग अपने घर आ रहे थे, अपने घर क्या है कि झाड़ू पोछा करके जाना था, और सब लोग ना सोए हुए थे तब हम लोग आए थे, बहुत ठंडी थी, सब लोग सोए हुए थे। फिर मैं आई झाड़ू पोछा करके, फिर चली गई थी नहाने, तो वहीं पर नहाया दीदी के घर, नहा के फिर मैं तैयार होके आई थी। तो चलिए अभी मैं नीचे सीढ़ी से चल रही हूँ। और ना बहुत ज़्यादा कोहरा सा हो रखा था, बहुत ठंड थी सुबह सुबह तो।
तो चलिए फाइनली मैं नीचे आ गई हूँ और मैं अभी आपको दिखाती हूँ। अंधेरा भी बहुत था और ठंड तो थी ही। उसके बाद सब लोग सोए हुए थे जब मैं आई थी। तो आज का ब्लॉग कैसा लगा? उम्मीद करूँगी कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। इससे आगे का ब्लॉग आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने के लिए मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching. प्यार और सपोर्ट बनाए रखें। देखते रहिए Babita Neeraj Vlog.